Hello all, welcome to GKToday. तो बिहार के 200 उत्कृष्ट प्रश्नों के संग्रह को जारी रखते हुए आज हम लोग करेंगे आखिरी भाग पार्ट 13। इससे पहले 12 पार्ट आ गए हैं, आप चाहे तो उन वीडियोस को पहले देख सकते हैं। और इस वीडियो के बाद अगर आप चाहते हैं कि इस 13 वीडियोस को, इस 13 पार्ट्स को मैं एक पार्ट में लेके आऊं, तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं। मैं इन 200 क्वेश्चंस को पूरे एक वीडियो के अंदर कंपाइल करके आपके समक्ष ले आऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पार्ट 13। ई कॉमर्स कंपनी फ्लिपकार्ट ने बिहार की किस संस्था के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? E commerce company Flipkart signed an memorandum of understanding with which organisation of Bihar? तो फ्लिपकार्ट आईआईटी पटना के साथ एक एमओयू साइन किया है और ये जो एमओयू है this is aim to create industry focused applied research in the areas of artificial intelligence, natural language processing और मशीन लर्निंग। मतलब कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, प्राकृतिक भाषा प्रसंस्करण और मशीन लर्निंग के क्षेत्रों में उद्योग केंद्रित अनुसंधान को बनाने में ये ज्ञापन मदद करेगा। और एमआईटी से याद रखिए कि स्मार्ट इंडिया हैकाथॉन की एक रिपोर्ट जारी हुई है जिसके तहत 400 इंस्टीट्यूट की सूची में एमआईटी बिहार को, मतलब कि Muzaffarpur institute of technology Bihar को प्रथम स्थान घोषित हुआ है। याद रखिएगा स्मार्ट इंडिया हैकाथॉन के तहत। और दक्षिण बिहार केंद्रीय विश्वविद्यालय मतलब कि central university of south Bihar, this is the best university, this rank 1 university according to education world India report. Education world India report के तहत जो बेस्ट यूनिवर्सिटी है बिहार के अंदर, यह है बिहार के अंदर, वो है सीयूएसबी। और इसकी रैंक अगर इंडिया में अगर पूछे दक्षिण बिहार केंद्रीय विश्वविद्यालय की, तो ये है 56th according to education world India. Nitin Gadkari ने बिहार में किस नदी पर निर्मित महात्मा गांधी सेतु के उत्प्रवाह कैरेजवे का उद्घाटन किया? Nitin Gadkari inaugurated the upstream carriageway of Mahatma Gandhi Setu on which river in Bihar? तो ये किया गया है गंगा नदी के किनारे। और गंगा नदी से याद रखिएगा कि इसी नदी के किनारे बायोडाइवर्सिटी पार्क का भी बायोडाइवर्सिटी पार्क भी बनाया जाएगा। और फल्गु नदी से याद रखिएगा कि इसी नदी के किनारे बिहार सरकार एक रबर डैम, रबर बांध का निर्माण करने जा रही है। पूरे फल्गु नदी में साल भर पानी, पानी बनाए रखने के लिए रबर डैम का निर्माण किया जा रहा है। विद्या वाहिनी ऐप किस राज्य सरकार द्वारा जारी किया गया? Vidya Vahini app released by which state government? So this is released by government of Bihar. Bihar सरकार के द्वारा लॉकडाउन में बच्चों के लिए ऑनलाइन पढ़ने के लिए ऑनलाइन पढ़ने के लिए इस ऐप को लॉन्च किया गया है। एंड दिस ऐप, और यह ऐप बिहार के एजुकेशन डिपार्टमेंट लॉन्च किया है।
शिक्षा विभाग ने इसे लॉन्च किया है, इस बात को ध्यान रखिएगा। और, और अगर आपसे पूछे कि अभी हाल ही में एजुकेशन मिनिस्टर बिहार के कौन बनाए गए हैं, तो ध्यान रखिएगा अभी जो एनडीए की सरकार बनी है बिहार गवर्नमेंट में, उसमें मेवालाल चौधरी को मेवालाल चौधरी को एजुकेशन मिनिस्टर बनाया गया था, लेकिन शपथ के तीन दिन के बाद ही करप्शन चार्जेस होने के कारण इन्हें मंत्री पद से इस्तीफा देना पड़ गया, मेवालाल चौधरी। तो जो नए एजुकेशन मिनिस्टर बनाए गए हैं उनका नाम है अशोक चौधरी। वायु प्रदूषण प्रबंधन के लिए बिहार प्रदूषण बोर्ड ने किस आईआईटी संस्थान के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? Bihar pollution board has signed a memorandum of understanding with which IIT institute for air pollution management. तो ये एमओयू साइन हुआ है बिहार पोल्यूशन बोर्ड और आईआईटी दिल्ली के बीच में। क्यों साइन हुआ है? वायु गुणवत्ता प्रबंधन के लिए एक भौगोलिक सूचना प्रणाली को आधारित मंच स्थापित करेगा, to set up a geographical information system based platform for air quality management. तो याद रखिएगा एयर क्वालिटी मैनेजमेंट के लिए आईआईटी दिल्ली और बिहार पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के बीच में एक एमओयू साइन हुआ है। बिहार कृषि विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों द्वारा आर्सेनिक प्रदूषण को रोकने के लिए कौन सा बैक्टीरिया विकसित किया गया? Which bacteria was developed by scientist of Bihar agriculture university to prevent arsenic contamination? तो भागलपुर क्षेत्र में मिट्टी और भूजल में आर्सेनिक संदूषण को स्वीकार करते तो वैज्ञानिकों के एक दल ने हानिकारक प्रभावों को रोकने के लिए एक बैक्टीरिया विकसित किया है और उसका नाम है S B A M one, मतलब कि सबॉर्बियो आर्सेनिक मिटिगेटर वन। और बिहार एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी से याद रखिएगा कि रिसेंटली केंद्र सरकार ने इस यूनिवर्सिटी को ई गवर्नेंस ई गवर्नेंस के पुरस्कार से नवाजा है, बिहार एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी को। बिहार में भागलपुर से किस जिले तक अश्वगंधा कॉरिडोर विकसित किया जाएगा? Ashwagandha corridor will be developed by will be developed from Bhagalpur to which district in Bihar? तो भागलपुर से बक्सर तक एक अश्वगंधा कॉरिडोर विकसित किया जाएगा, याद रखिएगा बक्सर तक। और बक्सर से याद रखिएगा कि बिहार के इसी बक्सर में प्रसिद्ध शहनाई वादक बिस्मिल्ला खान के नाम पर सांस्कृतिक विश्वविद्यालय खोलने की घोषणा की गई। तो सांस्कृतिक विश्वविद्यालय जो खुलेगा वो खुलेगा बिहार के बक्सर के अंदर, इस बात को भी ध्यान में रखिएगा। भोजपुर बिहार के ब्रिज किशोर को किस बैंक का उपाध्यक्ष बनाया गया? Brij Kishore of Bhojpur Bihar was made the vice president of which bank? तो ब्रिज किशोर ऐसे पहले भारतीय होंगे जिन्हें ब्रिक्स बैंक का नया उपाध्यक्ष बनाया गया। Very important question, super important question है ये। ब्रिक्स बैंक का जिसे नया वाइस प्रेसिडेंट बनाया गया उनका नाम है ब्रज किशोर और ये है बिहार के भोजपुर से। अभी हाल ही में रवि प्रकाश को रवि प्रकाश को ब्रिक्स युवा न्योन्मेषक पुरस्कार से नवाजा गया, मतलब कि ब्रिक्स यंग इनोवेटर अवार्ड से जिन्हें नवाजा गया है उनका नाम है रवि प्रकाश।
ब्रिक्स जो है ये पांच कंट्रीज का समूह है, Brazil, Russia, India, China, South Africa. और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है चाइना के शंघाई में। और इसके जो नए प्रेसिडेंट बनाए गए हैं वो है ब्राज़ील के मार्कस ट्रोजियो ट्रोजियो। और अगर आपसे पूछे कि एशियन डेवलपमेंट बैंक कहाँ है, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ये लिख के बताएं कि एडीबी का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, एडीबी का। और भोजपुर से दो चीज़ आप याद रखिएगा, एक यहाँ पे सैनिटरी पैड प्रोडक्शन के लिए यहाँ पे एक यूनिट का स्थापना किया गया है, और दूसरा अभी हाल ही में फेमस मैथमेटिशियन वशिष्ठ नारायण सिंह का हाल ही में निधन हो गया, ये भी भोजपुर डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते थे, बिहार के भोजपुर से। तो इन दो बातों को भी ध्यान में रखिएगा। कोरोना वायरस से लड़ने के लिए हेलो सखी चेन जागरूकता अभियान बिहार के किस जिले की महिलाओं द्वारा शुरू किया गया? Hello Sakhi chain awareness campaign launched by women of which district of Bihar to fight corona virus? तो ये किया गया है मुजफ्फरपुर के अंदर। मुजफ्फरपुर की महिलाओं ने कोरोना वायरस से लड़ने के लिए हेलो सखी चेन जागरूकता अभियान स्टार्ट किया था। और मुजफ्फरपुर से याद रखिएगा कि यहाँ पे 14 करोड़ रुपए की लागत से लेदर पार्क की स्थापना की जाएगी। दूसरा चीज़, चमकी बुखार से लड़ने के लिए, मतलब कि एक्यूट इंसेफेलाइटिस सिंड्रोम से लड़ने के लिए यहाँ पे पीकू हॉस्पिटल का निर्माण किया जाएगा, मतलब कि पेडियाट्रिक इंटेंसिव केयर यूनिट। और तीसरी बात, मुजफ्फरपुर के अंदर ही बिहार का पहला model rural health research centre भी खुलने वाला है। बिहार के किस व्यक्ति को अप्रैल 2020 में फिनलैंड में भारत के राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया? Which person from Bihar was appointed as India's ambassador to Finland in April 2020? तो ये किया गया है रवीश कुमार को। रवीश कुमार को। इसको आप एनडीटीवी के चीफ एडिटर रवीश कुमार से कंफ्यूज मत करना। और याद कीजिए कि प्रशांत भूषण और कन्हैया कुमार को फोर्ब्स इंडिया की तरफ से 20 people to watch in 2020 की सूची में शामिल किया गया है। प्रशांत भूषण और according to Forbes India 20 people to watch in 2020 की लिस्ट में शामिल किया गया है। देवानंद कुंवर, जिनका 86 वर्ष की आयु में निधन हो गया, यह किस राज्य के पूर्व राज्यपाल थे? Devanand Konwar, who died at the age of 86, was the former governor of state. तो he was the former governor of Bihar. और अगर अभी के जो गवर्नर है बिहार के, उनका नाम है फागू चौहान। किस राज्य सरकार द्वारा जनसंख्या नियंत्रण पर जल्द ही नीति बनाने की घोषणा की गई? Which state government soon announced a policy on population control? तो ये है बिहार सरकार के द्वारा। तो देश का सबसे अधिक आबादी वाले राज्यों में से एक बिहार जल्द ही जनसंख्या नियंत्रण पर एक पॉलिसी लाएगी और इस नई नीति का उद्देश्य इंजेक्टेबल गर्भ निरोधक का उपयोग बढ़ाना होगा, पुरुषों और महिलाओं के बीच अधिक जागरूकता पैदा करना होगा, खास करके स्कूल और कॉलेजेस के जो बॉयज़ एंड गर्ल्स हैं, जो पुरुष महिला हैं, उनके बीच अधिक जागरूकता पैदा करना होगा और साथ ही में मौजूदा चिकित्सा त्योहारों का भी विस्तार करना होगा।
तो याद रखिएगा, जनसंख्या नियंत्रण पर जल्द ही नीति बिहार सरकार द्वारा लाई जाएगी। बिहार सरकार। बिहार बजट में शिक्षा विभाग के लिए कितनी राशि आवंटित की गई? तो बिहार बजट 2020-21 के लिए शिक्षा के क्षेत्र में सबसे अधिक उस पर जोर दिया गया और ये है पैंतीस हज़ार एक सौ इक्यानवे दशमलव शून्य पाँच करोड़, पैंतीस हज़ार एक सौ इक्यानवे दशमलव शून्य पाँच करोड़। आप और बजट की कुल कितनी राशि थी अगर पूछा जाए तो वो था दो लाख ग्यारह हजार सात सौ इकसठ करोड़ रुपए। इस बात को भी ध्यान में रखिएगा। The second edition of Sustainable Development Goal and dashboard for year 2019 was released in New Delhi. Bihar is ranked what in the list? वर्ष 2019 के लिए सतत विकास लक्ष्य इंडिया इंडेक्स और डैशबोर्ड का दूसरा संस्करण नई दिल्ली में जारी किया गया और बिहार इस सूची में सबसे आखिरी पायदान पर है, लास्ट। और याद कीजिए कि अभी ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में बिहार की जो रैंक आई थी वो थी 26 और भारत ने अभी हाल ही में एक हैप्पीनेस इंडेक्स भी जारी किया था, कौन सा राज्य सबसे कितना ज़्यादा खुश है, कितना ज़्यादा सुखी है, उसमें बिहार की रैंक थी 25। और एक्सपोर्ट रेडीनेस इंडेक्स निर्यात सूचकांक में बिहार की रैंक है थर्टीएथ। तो इन तीनों इंडेक्सेस को भी ध्यान में रखिएगा। An agreement has been signed between Bihar Postal Circle, Horticulture Department and Government of Bihar to provide door-to-door delivery to which among the following products? निम्नलिखित उत्पादों के बीच डोर टू डोर डिलीवरी प्रदान करने के लिए बिहार पोस्टल सर्किल, बागवानी विभाग और बिहार सरकार के बीच एक समझौता पर हस्ताक्षर किया गया है। ये उत्पाद क्या है? लीची मघी पान, कतरनी राइस या फिर मघी पान, जर्दालू मैंगो या फिर कतरनी राइस या फिर शाही लीची और जर्दालू मैंगो। तो Bihar postal circle, horticulture department और गवर्नमेंट ऑफ बिहार शाही लीची और जर्दालू मैंगो के लिए door to door to door delivery प्रदान करेगी। तो याद रखिएगा इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, शाही लीची और जर्दालू मैंगो। बिहार सरकार में पंचायती राज के वर्तमान मंत्री कौन है? तो अभी आपको याद होगा कि अभी न्यू एनडी की जो गवर्नमेंट फॉर्म हुई है उसके अंदर दो उप मुख्यमंत्री बनाए गए हैं, टू डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर्स। एक है आपके तारकिशोर, तारकिशोर प्रसाद और दूसरा है रेणु देवी, रेणु देवी। तो रेणु देवी को पंचायती राज मंत्रालय मिला है, याद रखिएगा इसका सही आंसर है रेणु देवी को। और इसके अलावा उन्हें बैकवर्ड क्लासेस और इंडस्ट्री भी, इंडस्ट्रीज मिनिस्ट्री भी प्रदान किया गया है, रेणु देवी।
खादी पार्क को बिहार के निम्नलिखित जिलों में स्थापित किया जाएगा, गलत का पता लगाएं। तो इनमें से बिहार के अंदर टोटल चार डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर जो है वो खादी पार्क बनने वाला है। तो इसमें से गलत कौन सा है वो आपको बताना है। छपरा, भागलपुर, गया या फिर पटना। तो छपरा के अंदर आएगा, जी हाँ आएगा, भागलपुर के अंदर भी आएगा, गया के अंदर भी आएगा, लेकिन पटना के अंदर नहीं आएगा। तो इसका सही आंसर है पटना। और पटना के अंदर पूरे भारत का पहला खादी मॉल जरूर आने वाला है, खादी मॉल, इस बात को ध्यान में रखिए। लेकिन खादी पार्क जो है वो who is the current speaker of Bihar legislative assembly, Bihar विधानसभा के वर्तमान में अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? श्री कृष्ण सिंह, मंगल पांडे, विनोद कुमार सिन्हा या फिर विजय कुमार सिन्हा। तो देखिए इसका सही आंसर है विजय कुमार सिन्हा। विजय कुमार सिन्हा बिहार विधानसभा के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं, नए स्पीकर होंगे ये। और विनोद कुमार सिन्हा जो हैं ये बिहार राज्य मानवाधिकार के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं, मतलब कि बिहार ह्यूमन राइट्स कमीशन के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं विनोद कुमार सिन्हा। तो इन दो ऑप्शंस में आप कंफ्यूज मत करना, विनोद कुमार सिन्हा और विजय कुमार सिन्हा में। और मंगल पांडे जो हैं ये अभी वर्तमान में जो सरकार है बिहार की उसके अंदर ये हेल्थ मिनिस्टर है। और जो श्री कृष्ण और श्री कृष्ण सिंह जो थे ये बिहार के फर्स्ट सीएम थे, बिहार के फर्स्ट सीएम श्री कृष्ण सिंह थे। कौन सी कंपनी पटना में भारत की पहली बायोडीजल रिफाइनरी स्थापित करेगी? Which company will set up India's first biodiesel refinery in Patna? तो इसका नाम है citizen care group, option D. Citizen care group Bharat के अंदर पटना में पहली बायोडीजल, बायोडीजल रिफाइनरी स्थापित करेगी, सिटीजन केयर ग्रुप। और पटना से याद रखिएगा कि पटना स्मार्ट सिटी योजना के तहत बजट 2020-21 के लिए 155 करोड़ रुपए आवंटित किए गए थे। और पटना में ही हैंडलूम हाट का निर्माण किया जाने वाला है। पटना में ही इंटरसिटी बस टर्मिनल का भी प्रस्ताव रखा गया है और पटना में ही थैलेसीमिया केयर सेंटर का भी उद्घाटन होने वाला है पटना के अंदर। बिहार राज्य के राजकोषीय घाटे का अनुमान सकल घरेलू उत्पाद के कितने प्रतिशत पर है? The Bihar state fiscal deficit has been estimated at what percent of gross domestic state product? तो ये है दो दशमलव नौ सात प्रतिशत, टू पॉइंट नाइन सेवन परसेंट। और आपका आखिरी सवाल है, जल जीवन हरियाली योजना के लिए कुल कितनी राशि आवंटित की गई? तो बजट 2020-21 के लिए जल जीवन हरियाली योजना के लिए कुल 6000 करोड़ रुपए आवंटित किए गए थे। और आपको मैंने बताया था कि this is a very big initiative under green budget. Green budget, green budget जो है ये देश का पहला ग्रीन बजट होगा, पूरे इंडिया, इंडिया का पहला ये ग्रीन बजट है। और आपको मैंने ये भी बताया था कि बिहार ने अभी हाल ही में चाइल्ड बजट को भी लॉन्च किया था, चाइल्ड बजट भी लाया था। और बिहार ऐसा करने वाला पूरे देश का तीसरा ऐसा राज्य बना after Assam and Kerala, Assam and Kerala. तो ये था सीरीज का आखिरी भाग। Hope this series was helpful. All the best for your exam. Thank you for watching. Have a nice day.